दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel englishbabu पर। और आज हम बात करने वाले हैं इंटरप्रिटेशन ऑफ इंटेंशन, जैसा आप यहाँ देख सकते हैं। अ, दोस्तों इंटेंशन का मतलब होता है इरादा, ये एक नाउन है और इसकी वर्ब होती है इंटेंड। तो दोस्तों आज हम इसी चैप्टर के बारे में बात करेंगे और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने चैनल पे को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इसी तरह के वीडियोज़ रेगुलर मिलते रहें। तो दोस्तों चलिए, जैसा मैंने आपको बताया, आज का जो हमारा चैप्टर होने वाला है ग्रामर का, उसका नाम है इंटरप्रिटेशन ऑफ इंटेंशन। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ ये जो शब्द है इंटेंशन, इसका मतलब क्या होता है। इंटेंशन का मतलब होता है इरादा, जो कि एक नाउन है, और जब हम इसको वर्ब की तरह यूज़ करते हैं तब हमें इंटेंशन का प्रयोग नहीं करना होता है, तब हम लगाते हैं यहाँ पर इंटेंड। तो दोस्तों मैं आपको इसके चैप्टर के बारे में बताऊँगा, इसका मैं आपको प्रेजेंट और पास्ट दोनों में यूज़ बताऊंगा कि हम इसको प्रेजेंट और पास्ट में किस तरह से यूज़ करते हैं और हम किस तरह के वाक्य इसके अंदर बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम इसको प्रेजेंट में करना सीखते हैं। In the sense of present, मतलब कि प्रेजेंट में, वर्तमान में इसका क्या यूज़ है, मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप आइडेंटिटी देख लीजिए। दोस्तों जब भी आपके सामने कोई ऐसा वाक्य है जिसके अंदर इरादा और साथ में करने का है, जैसे मान लीजिए सेंटेंस है, मेरा वहाँ जाने का इरादा है, मेरा कार खरीदने का इरादा है, मेरा उन लोगों की मदद करने का इरादा है, मतलब जिसमें इरादा और करने का है वगैरह टाइप के कुछ वर्ड्स हों, तो वहाँ पर हम इस चैप्टर को यूज़ करेंगे। दोस्तों इसका फॉर्मूला देख लीजिए। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद इंटेंड या फिर इंटेंट्स, इन दोनों में से एक लगाना है, मैं बताऊंगा किसके साथ क्या लगेगा। उसके बाद टू और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। दोस्तों वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ये चीज़ आपको याद रखनी है कि जब भी आप टू लगाते हैं, टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है। अ, दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जब आपका सब्जेक्ट होगा आई, वी, यू, दे या प्लूरल, उनके साथ आपको इंटेंट का प्रयोग करना है। और जब आपका सब्जेक्ट होगा ही, she, it या फिर सिंगुलर नाउन, वहाँ पर आपको इंटेंट्स का प्रयोग करना है। दोस्तों ये चीज़ आपको अच्छी तरह से याद रखनी है। अगर आप इसको, अ, जो इंटेंट या इंटेंट्स को अगर आप गलत तरीके से यूज़ करते हैं, अ, बिना सब्जेक्ट के, अ, दे, बिना सब्जेक्ट को देखे हुए यूज़ कर, करते हैं तो ये गलत हो जाएगा। तो आपको इंटेंट या इंटेंट्स का प्रयोग जरूर करना है, लेकिन वो कैसे करना है वो आपको सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग करना है। आई व्यू दे में इंटेंट और ही शीट में इंटेंट्स। चलिए दोस्तों हम आगे बात करते हैं। अब हम इसके कुछ सेंटेंसेस देखते हैं कि हम इसमें सेंटेंसेस बना कैसे सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम एक वाक्य देख सकते हैं, मेरा इरादा उस मकान को ख़रीदने का है। तो दोस्तों इसमें ये इरादा वर्ड आ रहा है और इसमें का है भी आ रहा है, करने का है, ख़रीदने का है, इस टाइप के जो इसमें सेंटेंस हम देख सकते हैं, मेरा इरादा इस मकान, उस मकान को ख़रीदने का है। तो इसके अंदर सब्जेक्ट जो है वो हमारा है आई, तो आई के लिए हम इंटेंट का प्रयोग करेंगे, जैसा मैंने भी आपको ऊपर बताया आई व्यू दे में हमको इंटेंट का यूज़ करना होता है। तो सबसे पहले हमने आई लिखा, उसके बाद हमने लिखा इंटेंट, उसके बाद फॉर्मूले में टू लिखा है यहाँ पर।
आप देख सकते हैं तो हमें भी इंटेंट के बाद टू का ही प्रयोग करना है। उसके बाद वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म तो दोस्तों इसमें हमें देखना है कि इसमें क्रिया क्या हो रही है। इसमें क्रिया क्या हो रही है, ये चीज़ हमें देखनी है। तो इसमें सेंटेंस क्या है, मेरा इरादा उस मकान को ख़रीदने का है। तो दोस्तों यहाँ जो क्रिया हो रही है वो है ख़रीदना, और ख़रीदने को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, बाय या फिर परचेज। तो आपको इसी वर्ब लगा सकते हैं, और लेकिन आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को ही लगानी है। जैसा मैंने आपको बताया टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही इस्तेमाल हमें करना होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आई इंटेंड टू, टू के बाद आपने वर्ब लिखी और ऑब्जेक्ट, अब बचा ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है, उस मकान को, ये हमारा दोस्तों ऑब्जेक्ट हो गया, उसके लिए हमें दैट का प्रयोग करना है, मकान के लिए हाउस। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा I intend to purchase that house. चलिए एक और वाक्य बनाते हैं। अगला वाक्य है, क्या आपका इरादा ये मकान खरीदने का है। दोस्तों ये एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। जबकि कोई वाक्य जिसकी शुरुआत डू या डज से होती हो तो वो एक इंट्रोगेटिव होता है। और एक चीज़ याद रखिएगा, जब भी आप कोई वाक्य ट्रांसलेट करना चाहते हैं जिसकी शुरुआत क्या से होगी, वहाँ हमेशा आपको हेल्पिंग वर्ब का ही इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर इसकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो डू या डज है। तो यू के साथ हमें डू का प्रयोग करना है, आई we you दे में डू आएगा और ही शीट में डज आएगा। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। यू के लिए हमने डू लिखा, do you, उसके बाद हमें इंटेंड जो हमारी हेल्पिंग वर्ब है वो लिखनी है, do you intend to लगाया, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद लिख दिया ऑब्जेक्ट। तो ये क्या हो गया, do you intend to purchase that house. दोस्तों ये है यहाँ पर ये मकान खरीदने का है, तो ये के लिए आप दैट ना लगाएं, यहाँ पर हमें दिस लगाना होगा। तो इसका आंसर क्या होगा, do you intend to purchase this house. चलिए आगे देखते हैं। उसका इरादा सबको धोखा देने का है। दोस्तों यहाँ जो हमारा सब्जेक्ट है वो ही उसका है, तो उसका के लिए हम ही या शी कुछ भी लगा सकते हैं। जब भी आप कोई ऐसा वाक्य बनाते हैं जहाँ सब्जेक्ट का जेंडर ना पता चले, वहाँ पर आप ही या शी कुछ भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ही लगाया और ही या शी या सिंगुलर आएगा तो हमें इंटेंट्स लगाना है, तो हमने इंटेंट्स लिखा, ही इंटेंट्स, उसके बाद टू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। धोखा देने को डिसीव कहते हैं, वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, और सबको के लिए हमने ऑल लगाया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, he intends to deceive all, और इसके अंदर कोई ऑब्जेक्ट है नहीं। आगे देखिए, उसका इरादा सबको धोखा देने का क्यों है। ये, ये भी इंट्रोगेटिव सेंटेंस है और ये इंटर, और इसके अंदर जो एक इंट्रोगेटिव वर्ड है वो है क्यों। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हम इंट्रोगेटिव वर्ड को ही हमें यूज़ करना होगा। सबसे पहले हमने इंट्रोगेटिव वर्ड लगाया वाई, उसके बाद हमने फॉर्मूला लगाया। तो ही सब्जेक्ट है तो हमने डज लगा दिया, why does he. अगर यहाँ पर ही के अलावा आई we you they plural होता तब हम डज नहीं लगाते, तब डू लगाते हैं। ये चीज़ हमें याद रखनी होगी। लेकिन यहाँ पर ही या शी या सिंगुलर आएगा तो आपको डज का प्रयोग करना है। तो ही होने की वजह से हमने डज लगाया, तो इसका आंसर क्या हो जाता है, why does he, उसके बाद हमने इंटेंड लिखा और उसके बाद टू और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, डिसीव मतलब धोखा देना और ऑल मतलब सबको। तो क्या आंसर हो जाएगा, why does he intend to deceive all. चलिए दोस्तों ये हम कर चुके हैं। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम इसका पास्ट में कैसे यूज़ करेंगे।
दोस्तों पास्ट में इसका यूज़ देख लीजिए आप, in the sense of past. सबसे पहले आप आइडेंटिटी देख लीजिए, आइडेंटिटी इसकी क्या है, इरादा और करने का था। तो दोस्तों जब भी आपके सामने कोई इस तरह का वाक्य आएगा जहाँ पर इरादा शब्द आए और साथ में करने का था वगैरह हो, तो वहाँ पर आपको क्या करना होता है, वहाँ पर आपको पास्ट में इंटेंडेड का प्रयोग करना होता है। सबसे पहले फॉर्मूला देखिए, सब्जेक्ट, उसके बाद इंटेंडेड, पास्ट में आपको इंटेंडेड का प्रयोग करना है, फिर टू और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यहाँ पर भी आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगानी है और उसके बाद ऑब्जेक्ट। दोस्तों चलिए अब हम कुछ वाक्य बना लेते हैं। जैसे वाक्य है, मेरा इरादा उस मकान को ख़रीदने का था। तो दोस्तों ये पास्ट का सेंटेंस है, तो पास्ट में हमें इसी फॉर्मूले को इस्तेमाल करना है। ये पॉजिटिव का यहाँ जो फार्मूला है, आई, आई के बाद हमने इंटेंडेड लिखा, I intended to, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, खरीदना, खरीदने के लिए बाय या परचेज कुछ भी, और उसके लिए दैट और मकान के लिए हाउस। तो क्या हो जाएगा, मेरा इरादा उस मकान को खरीदने का था, I intended to buy that house. और दोस्तों जब ये इंट्रोगेटिव में आएगा तो आपको इसमें क्या करना होगा, डिड आप, डिड आपको आगे लिखना होगा। सबसे पहले जैसे क्या है तो ये इंट्रोगेटिव है, आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको पहले हेल्पिंग वर्ब लगानी है। हेल्पिंग वर्ब क्या है, did, did उसके बाद सब्जेक्ट है, आपको डिड, क्या आपका इरादा उस मकान को ख़रीदने का था, तो उसके बाद हमने सब्जेक्ट लिखा did you, आप यहाँ पर सब्जेक्ट है, क्या आपका, तो यहाँ पर सब्जेक्ट आप हो गया, did you intend. और आपको ये चीज़ याद रखनी है, जब आप डिड किसी भी वाक्य में लगा लेते हैं डिड या did not, तो आप कभी भी सेकंड फॉर्म का प्रयोग नहीं कर सकते। डिड या did not के बाद आपको हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करना होता है, ये चीज़ हमें हमेशा याद रखनी है। तो यहाँ डिड लगाया, फिर सब्जेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इंटेंड, उसके बाद मैंने टू लगाया और उसके बाद काम है यहाँ पर क्रिया क्या हो रही है, खरीदने की। खरीदने को क्या कहते हैं, बाय, उस घर को that house. तो क्या आंसर हो जाता है हमारा, did you intend to buy that house. तो दोस्तों मैंने आपको ये चैप्टर एक्सप्लेन कर दिया है कि आप इस तरह के वाक्य जिसके अंदर इरादा शब्द वगैरह आता है तो आप कैसे उनको बना सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और आप इनकी प्रैक्टिस करिए। और जब भी मैं आपको एक नया चैप्टर सिखाता हूँ तो आप इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें, क्योंकि अगर आप उसे प्रैक्टिस करते हैं और सिर्फ लिखने की ही प्रैक्टिस नहीं, आपको सेंटेंसेस कुछ मन में सेंटेंस बनाने चाहिए। और अगर आपके पास टाइम हो तो आप अपने फ्रेंड सर्कल में भी इंग्लिश में बात करिए और उन्हीं सेंटेंसेस को, उस ग्रामर को यूज़ करिए, क्योंकि जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आप इंग्लिश में फ्लुएंट नहीं हो सकते। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ कि मैं फिर हाजिर होऊंगा आपके साथ फिर एक नई वीडियो के साथ। और यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।